हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं गुड के फायदों के बारे में तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल मेडी केर में दोस्तों गुड एक ऐसा सूपर फूड है जिसके फायदों के बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारा चैनल मेडी केर सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन कौन कर लीजेगा ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएं तो दोस्तों गुड के फायदों के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं आम तोर पर लोग सर्दियों के मौसम में ही इसका प्रेयोग करते हैं जबकि इसे साल भर खाया जा सकता है गुड स्वाद का ही नहीं बलकि सेहत का भी खजाना है ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि अक्सर डॉक्टर बहतर स्वास्ते के लिए मीठे खासतोर से चीनी से दूर रहने के सला देते हैं लेकिन गुड के साथ ऐसा कोई बंदन नहीं है गुड ना सिर्फ खाने में टेस्टी है बलकि यह कई और सधिय गुडों से भरपूर है यह एक ऐसा सुपर फूड है जिसके फायदों के बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं इससे आपको अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए यहां पर हम आपको गुड के ऐसे दस बेजोड फायदों के बारे में बताने वाले हैं तो दोस्तों पेट से जुड़ी प्रॉब्लम्स यानि कि गुड पेट से संबंदित कई समस्याओं का रामबान इलाज है अगर आपको गैस या एसीडिटी की सिकायत है तो गुड खाने से लाब मिलेगा भोजन के बाद गुड खाने से डाइशन अच्छा रहता है गुड खाने से भूब भी खुलती है और दूसरे फायदों की बात करें तो यह खून की कमी को दूर करता है जी हाँ गुड आइरन का बहुत बड़ा स्रोत है अगर आपका हेमोगलबिन कम है तो रोजना गुड खाने से तुरंत लाब मिलेगा गुड खाने से सरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की मात्रा बढ़ जाती है एनीमिया के मरीजों के लिए तो गुड अमरित के समान है तो दोस्तों अब तीसरे फायदे की बात करें तो कंट्रोल रहेगा आपका बलेड प्रेशर इससे गुड बलेड प्रेशर को कंट्रोल करने का भी काम करता है आम तोर पर हाई बलेड प्रेशर से परिशान लोगों को रोजाना गुड की सला दी जाती है और अगले फायदे की बात करें तो यह हड़ियां आपकी मजबूत करता है गुड में भरपूर मात्रा में केल्शियों और फास्पोरस पाया जाता है यह दोनों तक तो हड़ियों को मजबूती देने में बेहद मददगार है गुड के साथ अधरक खाने से जोडों के दर्ड से चुड़कारा मिलता है गुड सरीर को मजबूती प्रदान करता है और इसे एक्टिव रखने का काम करता है सारीरी कमजोरी दूर करने के लिए दूद के साथ गुड का सेवन करने से ताकत आती है और सरीर उर्जावान बना रहता है अगर आपको दूद नहीं पसंद है तो एक कप पानी में 5 ग्राम गुड थोड़ा सा निम्बू का रस और काला नमक मिला कर सेवन करने से आपको थकान मैसूस नहीं होगी तो दोस्तों आगे के फायदों की बात करें तो यह सर्दी जुकाम में कारगर है गुड सर्दी जुकाम बगाने में काफी एसरदार है काली मिर्च और अदरक के साथ गुड खाने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है अगर किसी को खासी की सिकायत है तो उसे चीनी के बज़ाए गुड खाना चाहिए गुड को अदरक के साथ गर्म कर खाने से गले की खरास और जेलन में राहत मिलती है तो दोस्तों आगे की फाइदों की बात करें तो यह आँखों के लिए बहुत फाइदे मंद है गुड का सेवन आँखों के लिए बहुत फाइदे मंद है गुड खाने से आँखों की कमजोरी दूर होती है यही नहीं गुड आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बहुत मददगार है और आगे के फायदों की बात करें तो यह दिमाग के लिए बहुत गुड कारी है गुड आपके मूड को अच्छा बनाने का काम करता है यही नहीं अगर आपको माइगरेन की सिकायत है तो रोशना गुड खाने से बहुत फायदा होगा नेमित रूप से गुड खाने से आपका दिमाग बहुत मजबूत बना रहेगा और यह अद्दाज़ भी अच्छी रहेगी तो दोस्तों आगे के फायदों की बात करें तो यह तोचा के लिए बहुत फायदेमंद है आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि गुड आपकी तोचा को साफ रख उसकी देखबाल में एहम भोम करने बाता है जी हाँ गुड शरीर से हानिकारक टॉक्सिंस बाहर निकालने में मददगार है इससे आपकी तोचा साफ और स्वस्त बनी रहती है रोजाना गुड खाने से मुहासों से छुटकारा मिल जाता है और चेहरा ग्लो करने लगता है तो दोस्तों इतने सारे फायदे हैं यह गुड के तो दोस्तों अगर आप इसका इस्तमाल सिर्दियों में करते थे तो आप इसे साल भर इसका इस्तमाल करना स्टार्ट कर देजिए दोस्तों गुड मैं पर्सनली खुद यूज करता हूं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिएगा हम ऐसे ही हेल्स रिलेटेड जरूरी वीडियो लाते रहते हैं और दोस्तों वीड जय भारत